Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे डीप नेक blouse, वो भी 38 साइज़ का, विथ हम sleeves designer sleeves बनाने वाले हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर हमने लाइनिंग ले ली है 1 मीटर। तो इसकी जो कटिंग है वो पहले हम लाइनिंग फैब्रिक पर ही करेंगे। तो इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर विथ फ्रंट हुक में बनाएंगे। ओके, और यहाँ पर हमें मार्किंग करनी है। तो पहले एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। Blouse की जो टोटल लेंथ है वो हमको 14 इंच रखनी है। अब हमारा ये बैक वाला पार्ट है तो 1 इंच ही सिर्फ इसमें हम प्लस करेंगे मार्जिन के लिए, तो हमें 15 इंच ले लेना है। यहाँ पे शोल्डर लिया है 5.5 इंच, आर्महोल लेना है 6 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा 38 का फोर्थ पार्ट आएगा 9.5 इंच और यहाँ पे 2.5 इंच मार्जिन के लिए। यहाँ पर वेस्ट है हमारी 33, उसका फोर्थ पार्ट 8.25 इंच। 3 इंच की हम डार्ट लेंगे और 2 इंच हम मार्जिन के लिए लेंगे। डार्ट के लिए मैंने यहाँ पर 3 इंच रखा है और 1 इंच से आर्महोल के साइड पे गोलाई दी है। नेक की विड्थ हमने 2.5 इंच रखी है। नेक की लेंथ हम 7 इंच रख रहे हैं। अब यहाँ पे टक्स पॉइंट आएगा हमारा 10.5 इंच पर। यहाँ से हम लेंगे 3.8 इंच, यहाँ से 3.5 इंच। टक्स की विड्थ हमने 3 इंच रखी है, ठीक है। अब हम यहाँ से मार्क करेंगे इस तरीके से, यहाँ से स्ट्रेट इस तरह से मार्क आएगा। यहाँ से शेप देना है। तो ये हमारी फ्रंट पार्ट की मार्किंग हो गई। प्रिंसेस कट का शेप इस तरीके से देना है। तो अब देखिए इसमें हमें फ्रंट में हुक लगाना है। तो हुक के लिए हमने यहाँ पे मार्जिन नहीं लिया, लेकिन जब हम इसको कट करेंगे ना तो हम इस तरीके से कट करेंगे, जिससे क्या होगा कि हमारा मार्जिन इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। शोल्डर लिया 5.5 इंच, आर्मोल लिया 6 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट 9.5 इंच, 2 इंच मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ हम 15 इंच रखेंगे। यहाँ पे लाइन को ड्रॉ करना है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट 8.25 इंच, 2 इंच मार्जिन और 1 इंच बैक टक्स के लिए लेना है। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है और 1 इंच से आर्मोल के साइड पे गुलाई दी है। इन पार्ट्स को हम कट कर लेंगे। लाइनिंग फैब्रिक कट कर लिया है हमने। अब हम क्या करेंगे, आर्म होल को मेज़र करेंगे, बैक आर्म होल को कि कितना आ रहा है। तो ये आ रहा है हमारा 10.5 इंच, हाफ इंच हमारा शोल्डर को स्टिच करने में जाएगा। अब जो हमारी sleeves है वो designer sleeves है, तो उसकी कटिंग पहले हम पेपर पर करने वाले हैं। तो sleeves की जो लेंथ है वो हमको यहाँ पर रखनी है।
6 इंच। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो आर्मोल आ रहा था 10.5 इंच, तो वो मार्किंग कर दी है। अब हमें यहाँ पर 5 इंच रखना है क्योंकि 1 इंच का हमारा बेल्ट आएगा नीचे के साइड पर। तो पूरी टोटल लेंथ हमने इसकी 5 इंच रखी है और 1 इंच मार्जिन के लिए ऐड कर लिया है। ठीक है, तो 6 इंच हो गया। 2.5 इंच पर हम sleeves को डाउन करेंगे। यहाँ से हम 2 इंच पे मार्क करेंगे, ये हमारा मार्जिन हो जाएगा। और यहाँ पर अभी हमें sleeves का शेप देना है। यहाँ पे हमारा sleeves राउंड आएगा। तो sleeves राउंड जो है वो हमारा 14 है, उसका हाफ लिया 7 इंच और 2 इंच मार्जिन के लिए। यहाँ से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे और फ्रंट के लिए शेप देना है। तो हमने यहाँ पर फ्रंट के लिए शेप दे दिया। अब इसको हम कट करेंगे। तो जो हम sleeves बना रहे हैं ना, हमको ऐसा लगता है कि ये कठिन होगी, टफ होगी, लेकिन जब हम इसे बनाएंगे ना तो ये आपके लिए बिल्कुल भी टफ नहीं होगी, क्योंकि बहुत ईजी वे में हम इसको बनाना सीखेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर बैक पार्ट को भी कट कर दिया और फ्रंट पार्ट वाले को भी। ठीक है, इस तरीके से हमें sleeves को कट कर लेना है। अब सेंटर पर हम इसके एक मार्क करेंगे। मार्क करने के बाद हमें यहाँ पर एक मार्किंग करनी है दोनों साइड पर, तो वो मार्किंग करेंगे हम यहाँ पे। दोनों साइड हम 2-2 इंच की मार्किंग करेंगे और लाइन को ड्रॉ कर देंगे। फिर उसके बाद हमें यहाँ पे 1.5 इंच की मार्किंग करनी है। और फिर यहाँ पे देखिए हमने 2-2 इंच की मार्किंग की, यहाँ पर हम 1.5 इंच की मार्क करेंगे और इसके बाद हम 1 इंच की मार्किंग करेंगे। इस तरीके से मिला देना है इनको भी। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया है, आपको अच्छे से समझ में आएगा कि कहाँ पर मैंने कितना कितना लिया है। अब इसे हम कट करेंगे। तो देखिए जो 2 इंच की, 1.5 इंच की और 1 इंच की जो मार्किंग की है, सिर्फ हमें उसी को ही कट करना है। सेंटर वाली लाइन को हम कट नहीं करेंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ये देखिए तो यहाँ पर थोड़ा सा जॉइंट रहने देना है। ठीक है, ऊपर के साइड से ये जॉइंट है, पूरा कट हमने इसको नहीं किया है। अब हमारे पास जो फैब्रिक है वो लेना है हमको। तो बॉर्डर मैंने निकाल कर अलग कर ली है और यहाँ पर जो साड़ी का ही पीस है ये, बट उसमें फैब्रिक इतना निकला है ना कि जिससे हम ये designer sleeves बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें हाफ मीटर से भी थोड़ा ज़्यादा चाहिए होगा। ठीक है, तो इतना हमारी साड़ी के फैब्रिक में से निकल गया है, तो हम इसलिए इसमें बना पा रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हमें इसका डिस्टेंस जो रखना है वो 3-3 इंच का रखना है। ठीक है, और जो सबसे लास्ट वाली है उसका हम 2 इंच रखेंगे।
ठीक है, तो दो जो है वो 2 इंच वाला और जो 1.5 इंच वाला उसकी हमने 3-3 इंच रखी है। ये देखिए इन दोनों की हमें 3-3 इंच रखनी है। यहाँ पर हम इसे रखेंगे 2 इंच। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे इसको पिनअप कर लिया है। पिनअप करने के बाद हम इसे कट करेंगे। तो पहले हम इसकी एज it is marking कर लेते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे मार्किंग कर दी है। अब जो मार्किंग की है उससे हम 1 इंच एक्स्ट्रा लेंगे सभी साइड से। ठीक है, आप हाफ इंच भी एक्स्ट्रा ले सकते हैं। अब जो हमने यहाँ पर डार्ट जो आई है हमारी, उसकी हमने इस तरीके से मार्किंग कर देनी है ताकि हमको पता चले कि यहाँ पर हमें डार्ट लगानी है। ठीक है, तो देखिए इसे हमने कट कर लिया है। यहाँ पर हम कट लगा लेंगे। यहाँ पर भी हमें डार्ट कट लगा देना है। ठीक है, इसके बाद हम इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए सेंटर पर एक मार्किंग की। अब यहाँ पे हमें प्लेट्स जमानी है। अब आपको ये देखना है कि जो हमारा आर्म होल है वो कहाँ पर रखना है और प्लेट्स हमें कहाँ से देनी है। ठीक है, ये देखिए जो प्लेट्स डालेंगे वो हम कैसे डालेंगे, इस टाइप से। ठीक है, तो नीचे के साइड तो हमें इसे पिनअप करना है, पर ऊपर के साइड हम इसे पिनअप नहीं करेंगे। ठीक है, क्योंकि ऊपर के साइड हमने एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लिया है, ऊपर के साइड नॉर्मल ही आएगा। ठीक है, जैसे कि ये वाला पार्ट आया है, ये देखिए इस तरीके से। ठीक है, आपको यहाँ पर प्लेट्स नहीं डालनी है ऊपर के साइड, ऊपर के साइड हमारी प्लेट्स नहीं आएगी, सिर्फ आपको नीचे के साइड ही प्लेट्स डालनी है।
तो दोनों साइड हमारी 3-3 प्लेट्स डलेंगी यहाँ पर। ये देखिए, तो जो नीचे वाली लाइन है वो भी हमारी देखिए स्ट्रेट हो गई है, बिल्कुल सीधी हो गई है। अब जो नीचे के साइड एक्स्ट्रा दिख रहा है ना उसको हम सिर्फ कट कर देंगे। तो पहले हमें इसे स्टिच कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने प्लेट्स डाल दी। अब जो हमारी बॉर्डर थी उसको मैंने हाफ हाफ कट कर लिया और लाइनिंग फैब्रिक लिया है 2 इंच का, ठीक है। यहाँ पर हम इसको स्टिच करेंगे, इसके ऊपर से भी स्टिच करनी है। इसको हम यहाँ पर रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे। एक स्टिच हम यहाँ से कर देंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा, जिससे हम इसे अच्छे से फोल्ड करके स्टिच कर सकते हैं। ये देखिए, तो हमारी यहाँ पर sleeves बनकर कंप्लीट हो गई है। दूसरी sleeves भी इसी तरीके से बना लेनी है। अब यहाँ पर नेक की विड्थ हमने रखी है 2.5 इंच। नेक की जो लेंथ है यहाँ पर हम नीचे के साइड से 3.5 इंच रखा है और पूरा ही नेक ले लिया है हमने यहाँ पर। नेक का शेप हमें कुछ इस टाइप से देना है। मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। ये देखिए, नेक को स्टिच किया, कट लगा देना है।
नीचे के साइड से भी स्टिच करेंगे। पलट देना है। पलटने के बाद इसके ऊपर स्टिच लगानी है। ये देखिए, तो अब हम यहाँ पर जो नेक है हमारा उसको हम कट करेंगे। तो देखिए नहीं, ये नेक हमारा यहाँ पर आएगा और आगे की साइड एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है हमको, जितना आपको इसे फोल्ड करना है। तो यहाँ पर हम इसको स्टिच कर देंगे। देखिए दोनों साइड, एक साइड से हमें तो दोनों साइड से ही हमने इसको फोल्ड करते हुए स्टिच किया है, दोनों साइड से लगा लिया है। अब यहाँ पर हमें प्लेट्स डालनी है। तो हमने यहाँ पर 3 इंच का पीस लिया था, उसको फोल्ड करते हुए यहाँ पर इस तरह से स्टिच करना है। इसमें हम प्लेट्स डालेंगे, तो छोटी छोटी प्लेट्स डालनी है। यहाँ पर हम इसको अटैच करेंगे।
यहाँ से जितना एक्स्ट्रा है उतना हम कट करेंगे ताकि जब इसमें लेस लगाएं तो फिनिशिंग आए, तो इसलिए इसको पूरा कट कर देना है। अब इसमें हमें लेस लगा देनी है। तो हमारा बैक पार्ट स्टिच हो गया है। अब हमें यहाँ पर फ्रंट वाले पार्ट को स्टिच करना है। तो दोनों ही पार्ट को हमने लाइनिंग फैब्रिक के साथ स्टिच कर लिया है और अब हम प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर रहे हैं। तो प्रिंसेस कट वाले पार्ट को इस तरीके से स्टिच किया। अब हमें यहाँ पर नीचे के साइड पर पट्टी लगानी है, तो पट्टी की विड्थ हम 2 इंच की रखेंगे। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। अब हमें आई हुक की पट्टी लगानी है, तो पहले हम हुक की पट्टी लगाएंगे जिसको लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए हमने स्टिच कर लिया है। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। आई की पट्टी लगानी है, इसको विड्थ में 3 इंच रखना है। नीचे के साइड से इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। साइड से इसको फोल्ड कर लिया है हमने। यहाँ पर हम इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से फ्रंट और बैक दोनों हमारे बराबर आ रहे हैं। अब यहाँ पर हमें क्रॉस में पट्टी कट करनी है लाइनिंग फैब्रिक की, डबल करते हुए नेक पर स्टिच करना है। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। इसमें लेस लगा देनी है, तो लेस लगा दी है। शोल्डर को स्टिच कर देना है। sleeves को ज्वाइन करेंगे, sleeves को सेंटर पर रखकर स्टिच करना है।
अब हमें यहाँ पे फिटिंग लगानी है सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर, वेस्ट का फोर्थ पार्ट और sleeves राउंड का हाफ लेना है। तो ये मार्किंग हम दोनों ही साइड पर करेंगे और तीनों मार्किंग को मिलाते हुए स्टिच कर देना है। तो फ्रेंड्स, ये हमारे blouse का फाइनल लुक है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.